जितने परकेंट अस्तरी है, जिलास्तरी है और जितने भी केंड्ये के जितने भी पदधारी है यहां उपस्तित जितने भी अभी भाबगड जितने भी हमारे दादा दिदी काका काकी जेठा जेटी मोसा मोसी और सभी को मेरा एक साथ जारकंडी जोहार और यहां जितने भी उपस्तित हमारे छोटे भाई और बहन सभी को हमारा इसने वहरा प्यार आज यहाँ हम लोग जारखंड के स्वाभीमान जातरा निकाले इसका उद्देश है सबको मालूम है इसका उद्देश लेकिन फीर भी मैं एक बार कहना चाहूंगी कि आज हमारे ये स्वाभीमान जातरा निकालने का जो उद्देश है बहुत जो दादा लोग जो दीदी लोग किताब पढ़े हैं गुगल में देखे हैं सबको मालूम है कि लग भाग तीन विलियन बर्स पूर्भ जब समुंद्र से जब प्रीथिवी बहार आई थी तो सबस्ते पहले प्रीथिवी का जो छेत्र दिखा था वो हमारे ये जार्खंड हमारा कोल्हान का छेत्र तो क्यों न हम स्वाभिमान करें अपना जार्खंडी होने का क्यों न हम गर्ब करें क्यों न हम मतलब हम अकल नहीं होता है हम मतलब हम लोग क्यों न हम लोग गर्ब करें गर्ब महसूस करें कि हम लोग जारकंडी है और उससे भी बड़ी बात है कि हमारे भारत बर्थ में पूल 28 राज्य और 8 केंद्र सासित परदेश है इन 28 राज्यों में से एक मात्र हमारा जारकंड राज्य ऐसा है जो कि पूरे भारत बर्थ को अकेले 44 पर तीसाथ खनी 40 पर तीसाथ अकेले हमारे जारकंड राज्य पूरे भारत बर्थ का अर्थ बेवस्ता को चलाता है फिर भी हम जारकंडी गरीब क्यों है क्यों हम जारकंडी लाचार पड़े हुए है क्यों हमारे जारकंडी इतना पिछड़ा है क्यों है हमारे जारकंड इतना पिछड़ा क यूज ह денег को सभ्दों है हमब चालीज परफिसत खनिश्यम पदा दो traitor terror3 अरث बेवस्ता चलता है तो पीर हम अरे dar should को सभ्द्ध में हर बदले में हम लोगों को कुछ ग्यों नहीं मिलता है उसाब से हुआ भारत बश्क चालिस परिस तरहां वहारे जार्खंड अकेले दोई अगेमरें जार्खंड होना BIG करोड़पती होना पार नथरी करते हैं अब सभी मजश्दोरी करते हैं और जैसे यहां पर है ना है जो हिए कि स्टोपूर हुआ साच्ची हुआ यह जिसे कंपनिया एक ट्रुशक फिल कंपनिया ऐसे हमारे ज़र्खन में फॉलल लग-भग कम सेकाव छोटी बड़ी कंपनिया मिलाग़ unfud kl लेकिन। कम्पणी को प्रवधान क्या होता है उस छेतरे के जो लोग होते है 15 पर तीसत लोकरियां उन्हें मिलना चाहिए अर गवर्मेंट लोकरियां तो दूर की बात है नहीं नहीं किया है तो पिर हमारे जारखंडी लोग ग्यों नहीं दिखते हैं तो सोचिए हमारे जहरखंड के लोग इतने अच्छे हैं कि रोजगार तक दूसरे राजी के लोगों को देते हैं, देते हैं ना, दूसरे राजी के लोगों को यहां, जाके कमपनी में जाके देखिएगा, 75-35 आपको जहरखंड के लोग नहीं, उल्टा मिलेगा, 75-35 आपको स्वाभिमान यात्रा निकालेंगे तो आप लोग बताईया दादा लोग स्वाभिमान यात्रा निकाला कहा जाता है और क्यों निकाला जाता है निकाला जाता है स्वाभिमान यात्रा जिस जगह आप रह रहे हैं जहां आपका कमाई हो रहा है जहां आप पाल पोस रहे हैं आपको रोज़ी रोजगार दिया है आपको वहां का सवाभी मानिया पता निकालना चूढ़ा कब तो आपको आपना राज का निकाल रहे है। जब आप यहां रह रहे हैं, जब आप जारकन में रह रहे हैं, जारकन का खाएंगे, जारकन में कमाएंगे, तो फिर स्वाभी मान आत्रे क्यों भाई दूसरा राज का यहां, यह हम लोग कते सोईकार नहीं करेंगे। कि हमेचा हैसे लड़के लेंगे काट के लेंगे लेकिन अब थोड़ा समिश्दारी से लड़ेंगे समझदारी से यानि की हतियार से नहीं क्योंकि हतियार्थ हम लोगों के द्हरा धरा लगते जाता है यहां थोड़ा राज मितिक बात कर रहे हैं अभी स्वाभी मानियात्रा में भी राजमितिक बात यहीं कर रहे हैं कि आप सब लोग जानते हैं यह अंदोलन बलापाटी है और यहां से जो हम लोग का जेल केम का उधाई हुआ इनका उद्दीस भी आप सब जानते हैं क्योंकि समय कम है काफी बगता है इसलिए म थोड़ा संचित में कहूंगी हर मतलब छुनाओ लड़के काट के लेंगे मतलब झोनाओ लड़के अब हम लोग अपना जार घंडियों को जिताएंगे रॉत करसी में गयुजन निती विद्धव निती विस्कापन लितियां जिस कूर्ची läuft करेंगे और यहां का नियम निती बनाएंगे इतना ही कहकर मैं अपनी वानी यहीं बिराम देती हूं अगर मेरे चंद बातों से भी किसी कमान में कोई ठेश पहुचा हो तो आप लोगों की बहन बेटी हैं बहन बेटी समझ के माप कर दीजिएगा और आप लोगों को बहुत- धन्नबाद अभार आप लोगों के साथ अभारी रहोंगी धन्नबाद जोहार